Hello and welcome students. Hope you all are well and fine and enjoying your online classes from home. Class three Hindi व्याकरण। बच्चों, आपको पता है कि पिछले क्लास में हमने भाषा के बारे में पढ़ा था। आज हम उसकी अभ्यास करेंगे। तो पहला क्वेश्चन है, भाषा किसे कहते हैं? उत्तर में हम बोलकर या लिखकर अपनी बात दूसरों तक पहुंचाते हैं। दूसरा व्यक्ति सुनकर या पढ़कर हमारी बात समझता है, इसे भाषा कहते हैं। ख में भाषा के क्या क्या काम है? उत्तर में भाषा के चार काम है, बोलना, सुनना, लिखना और पढ़ना। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन में ग, भाषा के कितने रूप होते हैं? उत्तर में भाषा के दो रूप होते हैं। पहला मौखिक भाषा, जो बोलना और सुनना है, लिखित, दूसरा में लिखित भाषा, जो लिखना और पढ़ना है। घ का क्वेश्चन में मौखिक भाषा किसे कहते हैं? उदाहरण लिखो। उत्तर में जब हम बोलकर अपने विचार दूसरों को सुनाते हैं और वे सुनकर उसे समझते हैं, उसे मौखिक भाषा कहते हैं। जैसे पहला में अध्यापिका कक्षा में पढ़ा रही है, जो बोलने का काम कर रही है। सेकंड में बच्चे अध्यापिका की बात सुन रहे हैं, जिसमें वह सुनने का काम कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, लिखित भाषा किसे कहते हैं? उदाहरण लिखो। उत्तर में जब हम लिखकर अपने विचार दूसरों को बताते हैं और वे पढ़कर उसे समझते हैं, उसे लिखित भाषा कहते हैं। जैसे सीमा पत्र लिख रही है, सीमा क्या काम कर रही है? लिखने का काम कर रही है। दूसरा में राम किताब पढ़ रहा है, राम पढ़ने का काम कर रहा है, जो लिखना और पढ़ना लिखित भाषा के अंतर्गत आ गया। तो बच्चों, यह अभ्यास आपको कॉपी में लिखना है और अभ्यास करना है और घर में पढ़ते रहना है। ये one two three four five, five question आपको घर में पढ़ना लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो होमवर्क के लिए है, जो आपको खुद से करना है। क्वेश्चन नंबर टू, सही विकल्प चुनकर चिन्ह लगाइए। क में रोहन कविता सुना रहा है, यह भाषा का कौन सा रूप है? इसमें आपको चिन्ह लगाना है।
पहला में मौखिक भाषा है या लिखित भाषा? नेक्स्ट क्वेश्चन, नेहा कविता पढ़ रही है, यह भाषा का कौन सा रूप है? मौखिक भाषा या लिखित भाषा? इसमें आपको चिन्ह लगाना है। ग में जब हम बोलते हैं तो दूसरा क्या करता है, सुनता है या पढ़ता है? उसमें आपको चिन्ह लगाना है। घ में जब हम लिखते हैं तो दूसरा क्या करता है, पढ़ता है या सुनता है, सॉरी सोचता है, उसमें आपको चिन्ह लगाना है। तो बच्चों ये सारे अभ्यास आपको करना है, घर पे घर पे करना है और आपको पढ़ते रहना है। तो आज हम ये भाषा का चैप्टर यहाँ पे समाप्त करते हैं। नेक्स्ट दिन हम नेक्स्ट चैप्टर पर डिस्कशन करेंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, thank you.